हेलो क्लास इलेवेंथ, कैसे हो आप सब? आई होप अच्छे हैं सारे, मस्त हैं एंड नोट्स अच्छे से बना रहे हो यार तुम लोग। चलिए तो भाई स्टार्ट करते हैं चैप्टर। हमारा चैप्टर चल रहा है जीव जगत का वर्गीकरण एंड इस चैप्टर में जो हम पढ़ रहे हैं भाई वो पढ़ रहे हैं प्रोटिस्टा को और आज हम इसको आगे बढ़ाने वाले हैं। एक बार देख लीजिए अपना टाइम टेबल। तो टाइम टेबल आपका जो है भाई आपका आपके सामने है। इलेवेंथ की जो क्लासेस स्टार्ट होती हैं भाई वो स्टार्ट होती हैं शाम में, आपका देख सकते हो छः बजे एंड कब कब होती हैं, ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे को आपकी क्लास होती है। तो भाई हमारा प्रोटिस्टा चल रहा है एंड अभी आज हमारा प्रोटिस्टा वैसे कंप्लीट हो जाएगा। पांच जगत की अगर मैं बात करूं, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया था। प्लांटी और एनिमेलिया का आपका अलग से चैप्टर है, मोनेरा कंप्लीट हो चुका है, प्रोटिस्टा आज कंप्लीट हो जाएगा। देन इसके बाद आप इस चैप्टर में सिर्फ पढ़ोगे फंजाई को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड आज हम पढ़ेंगे प्रोटिस्टा को बढ़ाएंगे आगे और इसमें हम लोग देखेंगे अवपंक कवक को। क्लियर है? चलिए सबसे पहली चीज देख लीजिए यहाँ पे क्या है, अवपंक कवक कैसे हैं भाई ये ये जो होते हैं भाई आपके कैसे मृतपोषी प्रोटिस्टा हैं। मृतपोषी प्रोटिस्टा कौन? जो भाई अपने मरे सड़े गले इन सब से अपने भोजन को लेते हैं। ये सड़ती हुई टहनियों तथा पत्तों के साथ गति करते हुए जैविक पदार्थों का भक्षण करते हैं, यानी कि जो जीव होते हैं उनको खाते हैं। अनुकूल परिस्थितियों में ये समूह प्लाज्मोडियम बनाते हैं जो कई फीट तक, यानी कि भाई कई फीट लंबा क्या हो सकता है, वो हो सकता है। प्रतिकूल परिस्थितियों में ये बिखर कर सिरों पर बीजाणु युक्त फलनकाय बनाते हैं और उन बीजाणुओं का परिक्षेपण वायु के साथ होता है और जहां जहां पर ये गिरेंगे हवा से उड़कर वहां पे एक वापस से नया जीव बन जाता है, सिंपल, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, नेक्स्ट आपका आ जाता है प्रोटोजोआ, ठीक है। ये वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। अभी अगर हम बात करें जो प्रोटोजोआ होते हैं वो कैसे होते हैं भाई, परपोषी होते हैं, हुँ? दूसरों पर डिपेंड है, क्लियर। तो जो परभक्षी अथवा परजीवी के रूप में रहते हैं, ये प्राणियों के पुरातन संबंधी और इनको चार समूहों में बांटा गया है। कैसे बांटा गया? परपोषी तो है, दूसरे जीवों पर अपने भोजन के लिए डिपेंड तो है, लेकिन कैसे? तो चलिए जानते हैं। यहीं पर सबसे पहले जो बांटा गया है वो बांटा गया है अमीबिया प्रोटोजोआ को। तो ये जो जीवधारी होते हैं कहाँ पर भाई, आप देख सकते हो ये जीवधारी स्वच्छ जल, समुद्री जल तथा नम मृदा में पाए जाते हैं। ये अपने कूटपादों की सहायता से अपने शिकार को पकड़ते हैं। याद करो अमीबा कैसा होता है भाई, अमीबा परपोषी है, दूसरे पर डिपेंड है भाई, है ना। अब साथ ही साथ यहाँ पर अमीबा जो होता है भाई, इसके अंदर केंद्र कोशिका द्रव्य होता है, इसमें संरचना पाई जाती है कूटपाद, जिसकी मदद से ये क्या करता है, इन कूटपाद के जरिए ही क्या करता है बेटा, ये भोजन को पकड़ता है। क्लियर? तो ये लाइन यही बोली कि ये अपने कूटपादों की सहायता से अपने शिकार को पकड़ते हैं। क्लियर? इनके समुद्री प्रकारों की सतह पर सिलिका के कवच होते हैं, इनमें से कुछ जैसे एंट अमीबा परजीवी भी हो सकते हैं।
ओके, नेक्स्ट की हम बात करें जो बांटा गया है वो है कशाभी प्रोटोजोआ में। इस समूह के जो सदस्य होते हैं वो भी आपके स्वच्छंद अथवा परजीवी होते हैं। शरीर पर कशाब पाए जाते हैं जिसकी मदद से क्या करते हैं भाई, ये गति करते हैं यानी कि मूवमेंट करते हैं। परजीवी कशाभी प्रोटोजोआ क्या होते हैं भाई, ये बीमारी के कारण हैं जिनसे निद्रालु व्याधि बीमारी जैसे आपका ट्रेपोनोसोमा। क्लियर है? क्लियर? ये वाला पार्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। तो कशाभी प्रोटोजोआ कौन से होते हैं जो मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक है। ये जो होते हैं क्योंकि इनके शरीर पर क्या मिल रहे हैं, कशाब पाए जाते हैं जिसकी मदद से गति करते हैं, ठीक। और भाई आपके परजीवी कशाब प्रोटोजोआ बीमारी के कारण है भाई ये, जिससे आपका निद्रालु व्याधि नामक बीमारी होती है, जैसे ट्रेपोनोसोमा। क्लियर? ये क्या करते हैं, कभी-कभी इस बीमारी का नाम पूछ लेते हैं और पूछ लेते हैं बताइए किससे हो रही है, तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका आ जाता है पक्षमाभी। हम्म, ये जो प्रोटोजोआ होता है ये कहाँ पे भाई, जलीय और अत्यंत सक्रिय गति करने वाले जीवधारी हैं, क्योंकि इनमें भी क्या पाए जा रहे हैं आपके पक्षमाभ पाए जाते हैं। क्लियर? बहुत ज्यादा मात्रा में क्या होते हैं इनके शरीर पर आपके पक्षमाभ होते हैं और इनमें गुहा हम कह सकते हैं ग्रसिका पाई जाती है जो कोशिका की सतह के बाहर की तरफ खुलती है। पक्षमाभों की लयबद्ध गति के कारण जल से पूरित भोजन ग्लेट की तरफ भेज दिया जाता है, जैसे पैरामीशियम। पैरामीशियम के स्ट्रक्चर याद करते हैं आपको चीजें एकदम याद आ जाती है माइंड में। भाई आपने देखा होगा पैरामीशियम की जो संरचना होती है वो कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है, और उसके पूरे पे क्या मिलते हैं, इस तरीके से यहाँ पे संरचना पाई जाती है। क्लियर? किसमें भाई बहुत ही ज्यादा मात्रा में होता है। आप देख सकते हो क्या लिखा है कि इनके शरीर पर हजारों की संख्या में पक्षमाभ पाए जाते हैं। क्लियर? अब यहाँ पर जो बोली गई है कि भाई इनके शरीर में क्या मिल रही है, गुहा। गुहा क्या होती है, गुफा जैसी रचना कि भाई जैसे ही भाई यहाँ पे जब ये कुछ भी चीज लेंगे तो वो क्या होगी भाई, कहाँ खुल रही है, कोशिका की सतह के बाहर की तरफ खुल रही है, तो वहां से होती हुई जाएगी। और क्या कि पक्षमाभों की लयबद्ध गति के कारण जल से पूरित भोजन ग्लेट की तरफ भेज दिया जाता है। क्लियर? नेक्स्ट स्पोरोजोआ। इस समूह में क्या होते हैं भाई, विविध जीवधारी आते हैं। कौन कौन से, तो भाई जिनके जीवन चक्र में संक्रमण करने, करने योग्य बीजाणु जैसी अवस्था पाई जाती है। सबसे कुख्यात कौन सा आपका प्लाज्मोडियम, जिसको मलेरिया परजीवी के रूप में जानते हैं, ठीक है, प्रजाति है जिसके कारण मानव की जनसंख्या पर आघात पहुंचने का प्रभाव पड़ा है। तो सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है गाइस यहाँ पे वो है आपका एक तो पैरामीशियम वाला एग्जाम्पल, प्लस आपका जो यहाँ पे ट्रैपोनोसोमा वाला है ये वाला पार्ट, इसी के साथ आपका प्रोटिस्टा भी हो जाता है कंप्लीट।
क्लियर? जहां पर जो भी चीज इंपॉर्टेंट होगी मैं आपको ऑलरेडी बता दूंगी। एंड जिन बच्चों ने पहले से लेक्चर नहीं देखे हैं, मैं यही बोलूंगी कि प्लीज अपने पहले वाले लेक्चर देख कर आओ, क्योंकि जो वर्ड्स यहाँ पर आ रखे हैं आधे, उनके मतलब मैं आपको इससे पहले वाले लेक्चर में बहुत सारे बता चुकी हूँ, जहां जहां पर वो वर्ड्स आए हैं। तो प्लीज क्या करना है आपको, एक भी लेक्चर को मिस नहीं करना है। अगर आप अपने नोट्स बना रहे हैं तो सारे लेक्चर्स को ही देखें, क्योंकि अगर आप एक भी लेक्चर मिस करोगे तो आपके नोट्स नहीं बन पाएंगे एंड आपको फिर ये लगे कि यार ये वर्ड का मतलब समझ नहीं आया और उस वर्ड का मतलब आपको पहले लेक्चर में हो रखा होगा। जितने भी वर्ड्स यहाँ पर आए हैं उन सभी का मैंने आपको इस चैप्टर के स्टार्टिंग में वर्ड्स का मीनिंग बता दिया है। एंड अपनी क्लासेस को टाइम से लेता रहे, कब कब आपकी क्लासेस होती हैं, किस टाइमिंग पर होती हैं, वो भी सब मैंने बताया हुआ है। पांच जगत में से दो जगत हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, प्रोटिस्टाज कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको बताऊंगी फंजाई। एंड प्लीज अपने नोट्स को साथ साथ बनाते रहो, वरना लास्ट टाइम पे आपके पास इतने सारे नोट्स हो जाएंगे आपको समझ नहीं आएगा, फिर आपको दूसरे से मांगने पड़ते हैं। तो वही प्रॉब्लम ना आए, हमारे खुद के नोट्स बन रहे हैं, इसलिए अपने डेली नोट्स बनाते हुए चलें, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में फंजाई जगत के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, बने रहें G-science के साथ।